हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि ये compiler के मोटे मोटे क्या क्या स्टेप्स होते हैं, ताकि हम बाद में एक एक स्टेप्स को पकड़ के उनको डिफाइन कर सकें। तो सबसे पहला काम compiler का इनपुट और आउटपुट क्या होता है कि अगर मेरा एक compiler हम बना रहे हैं तो compiler क्या इनपुट में लेता है और क्या आउटपुट में जनरेट करता है। तो compiler का इनपुट में अगर मैं जीसीसी या जी प्लस प्लस की बात करता हूँ तो वो सी प्लस प्लस का कोड इनपुट में लेता है, जिसके अंदर हमारा हैश टैग इंक्लूड हो गया, इंट मेन हो गया और बाकी कोड लिख दिया, फिर रिटर्न जीरो लिख के ये हो गया। ये हमारा compiler इनपुट में लेगा। आउटपुट में क्या जाएगा? आउटपुट में जाएगा हमारा assembly code. अब assembly code को असेंबलर के अंदर अगर हम इनपुट में देंगे, वो हमारी जनरेट करेगा binary. और अगर मैं binary को डबल क्लिक करूँ या रन करूँ तो मेरा प्रोग्राम चलता है और हमारा आउटपुट आएगा। तो compiler का जो स्टेप है, जो फेजेज हैं, वो हमारे यहाँ तक लिमिटेड है, assembly code तक। अब assembly के बाद binary कैसे कन्वर्ट करते हैं, binary से वो ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे उठाता है, वो हमारे स्कोप के अंदर नहीं है। हम एक बेसिकली assembly code उठाएंगे। और एक चीज़ ध्यान देने की है, assembly code और binary code लगभग इक्विवेलेंट होते हैं। मतलब कि assembly को मैं सिंपली रूल्स देख के प्रोसेसर के binary में कन्वर्ट कर सकता हूँ और binary को मैं assembly में कन्वर्ट कर सकता हूँ। प्रोसेसर स्पेसिफिक होता है ये, हम इसके अंदर नहीं जाएंगे कि एक प्रोसेसर के ऊपर कैसे इनको मैप करना है। तो हम क्या करेंगे, हम अपनी लैंग्वेज फिक्स्ड कर देंगे। कोई एक compiler बनाने के लिए क्या होता है, हम लैंग्वेज फिक्स कर देंगे कि हाँ लैंग्वेज के ये रूल्स हैं, पहले ही आना चाहिए फिर ये आना चाहिए। जैसे सी प्लस प्लस के अंदर होता है कि इफ़ के बाद गोल ब्रैकेट ही आने चाहिए, स्टार्टिंग ब्रैकेट, और फिर एंडिंग ब्रैकेट होने चाहिए, जबकि Python के अंदर ऐसा कोई रूल नहीं है। तो ये सारे रूल्स हमारे हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर होंगे। और ये जो assembly code होता है वो हमारा हार्डवेयर डिपेंडेंट होता है। तो हार्डवेयर जिस assembly को सपोर्ट करता है उसके लिए हमारे पास टारगेट assembly code भी होगा कि हाँ हमारे पास ये ये होना चाहिए। और compiler क्या करेगा, इस बड़े सी प्लस प्लस के कोड को, क्योंकि हाई लेवल है जिसको हम आसानी से समझ सकते हैं in comparison to assembly code, हम इस कोड को हाई लेवल लैंग्वेज को assembly में कन्वर्ट करेंगे। अब सवाल आता है लोग assembly में कोड क्यों नहीं करते। अब assembly में कोड करने से ऑप्टिमाइजेशन बहुत ज़्यादा होंगी कि हाँ मेरा कोड बहुत जल्दी चलेगा, लेकिन मेंटेनेंस के लिए बड़े बड़े प्रोजेक्ट करने के लिए assembly code में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और क्योंकि assembly code starting में लोग assembly के अंदर ही लिखते थे और उनको बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, तो उन्होंने हाई लेवल लैंग्वेज को Design करना शुरू कर दिया ताकि वो बाद में एक compiler बना के उस हाई लेवल लैंग्वेज को assembly में कन्वर्ट कर पाएँ। अब थोड़ा आगे चलते हैं। तो हम जानते हैं किसी भी Programming Languages के अंदर हमारे पास वेरिएबल होते हैं, फंक्शन होते हैं, लूप्स होती हैं, कंडीशंस होती हैं, जैसे टर्नरी ऑपरेटर हो गया, इफ़ हो गया, इक्वल टू इक्वल टू हो गया, ये सो ऑन। हमारे पास ऑपरेशंस होते हैं, प्लस हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, माइनस हो गया, डिवाइड हो गया, मॉडलस हो गया और बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं हमारे। एक्सप्रेशंस भी हो गई हमारी, जैसे variable plus two into five plus three and so on ये बहुत सारे हमारे हाई लेवल प्रोग्राम के अंदर हम लिख सकते हैं। ये होते हैं हमारे हाई लेवल कोड के। बट assembly code के अंदर हमारे पास क्या होता है? हमारे पास होते हैं रैम के एड्रेस, हमारे पास होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट की हाँ हमारे पास इस प्रोसेसर के ऊपर ये ये ऑपरेशन सपोर्टेड हैं। एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन हो गया, इंक्रीमेंट हो गया, डिक्रीमेंट हो गया, जंप हो गया, ये सारी चीज़ें। उसके बाद हमारे पास आते हैं रजिस्टर्स, जो हमारे सीपीयू के पास होते हैं और उनसे हमारा A L U majorly register के साथ ही डायरेक्ट काम करता है क्योंकि ये फास्ट होते हैं। हमारे पास कैसे जा कैसा आ गए कि रैम के अंदर जो डाटा हम बार बार ले रहे हैं वो कैश के अंदर अगर हम स्टोर कर लें तो इंटरमीडिएट सी स्टेज होती है ये, सच that हमारा प्रोग्राम थोड़ा फास्ट चल जाए। हमारे पास ओप कोड होते हैं। ओप कोड क्या हो गए? ओप कोड ये वाले हो गए, मूव हो गया, ऐड हो गया, जो भी हमारे ऑपरेशंस हैं, जंप हो गया, ये हमारे ओप कोड है। तो हमारा टारगेट है ये हाई लेवल Programming language को इन छोटे छोटे इंस्ट्रक्शंस के अंदर कन्वर्ट करना, बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स जो सीपीयू के हैं। तो हम हमारे इनपुट में एक बड़ा कोड लेंगे और इनको छोटे छोटे कोड्स के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। छोटे छोटे कोड्स भी नहीं, बट बहुत सारी छोटी छोटी लाइंस में, सच that ये बड़ा लेवल जिस तरह से काम करना चाहिए वैसे ही सीपीयू के ऊपर भी काम करें। तो आखिरी में हम आते हैं compilation की Stages के ऊपर कि हमारे पास क्या क्या होता है। तो मान लिया मेरे पास एक छोटा सा हिस्सा लेता हूँ मैं एक कोड का, तो मैं लिखता हूँ I N T X equal to two plus three, C plus plus या Java का कोड, बेसिक कोड। ये है हमारा कोड। अगर मैं इसको लेक्चर में दूँ, लेक्चर से मैं क्या आउटपुट एक्सपेक्ट करता हूँ? लेक्चर के आउटपुट में एक मैं एक्सपेक्ट करता हूँ एक एरे आए या इटरेबल आए। इटरेबल अगर पता नहीं है तो उसको एरे ही मानो अभी। तो मैं क्या एक्सपेक्ट करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखूँगा कीवर्ड और यहाँ पे लिखूँगा मैं इंट, कि जो मेरा इंट है वो मेरा कीवर्ड है। फिर मैं लिखूँगा स्पेस या वाइट स्पेस, जो कि मेरा ये बीच में स्पेस है वो। फिर मैं लिखूँगा एक वेरिएबल, या अभी प्रिसाइज करने के लिए बाद में कन्फ्यूजन आए, इसको मैं लिखता हूँ आइडेंटिफायर। आइडेंटिफायर क्या होता है वो बाद में डिफाइन करेंगे। आइडेंटिफायर, और आइडेंटिफायर की वैल्यू है एक्स। उसके बाद मैं लिखूँगा इक्वल साइन, कॉमा, ये मेरा इक्वल का साइन हो गया। उसके बाद मैं लिखूँगा नंबर, नंबर की वैल्यू टू। उसके बाद मैं लिखूँगा ऑपरेटर जिसकी वैल्यू प्लस। उसके बाद मैं लिखूँगा नंबर जिसकी वैल्यू तीन, और उसके बाद मैं लिखूँगा सेमीकोलन जिसकी वैल्यू सेमीकोलन। तो हमारा लेक्सर क्या करता है, हमारे इंडिविजुअल यूनिट्स को एक टोकन में कन्वर्ट करता है। तो ये है हमारी एरे ऑफ टोकन्स। तो ये हमारा स्ट्रक्ट मान सकते हो जिसके अंदर दो वैल्यूज हैं, एक कीवर्ड एक इंटीजर एंड सो ऑन। मतलब एक टोकन हो गया ये टोकन टाइप और टोकन स्ट्रिंग।
ये हो गया मेरा lexical analysis. और लेक्सर्स के अंदर हम इस वाइट स्पेस को इग्नोर कर देंगे, मतलब कि मेरा जो लेक्सर है वो इस वाइट स्पेस को आउटपुट में देगा ही नहीं। ये बस मैंने ऐसे डेमोन्स्ट्रेशन के लिए दिखा दिया कि हाँ कुछ लेक्सर के इंटरमीडिएट Stages के अंदर एक वाइट स्पेस जनरेट होगा, बट वो बाद में इग्नोर कर देंगे। तो हमारे पास क्या होगा, हमारे पास कीवर्ड होगा, फिर एक आइडेंटिफायर होगा, फिर एक इक्वल का साइन होगा, फिर एक नंबर होगा, ऑपरेटर होगा, नंबर होगा, सेमीकोलन होगा। तो सिंटैक्स ट्री क्या करेगा, सिंटैक्स एनालाइजर, सिंटैक्स एनालाइजर इन सबको देखेगा और एक ट्री के अंदर कन्वर्ट कर देगा। तो यहाँ पे मैं बेसिकली क्या कर सकता हूँ, इस चीज़ को मैं इस चीज़ को ऐसे कन्वर्ट कर सकता हूँ। मेरे यहाँ पे इक्वल टू का साइन है, फिर मेरा डमी नोड है, यहाँ पे मैं इंटीजर लिखता हूँ, यहाँ पे मैं एक्स लिखता हूँ, फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्लस, फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ, मतलब यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सप्रेशन मान लिया, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ वेरिएबल, फिर वेरिएबल मेरा इंटीजर है, वेरिएबल मेरा एक्स है। सिमिलरली मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन के अंदर क्या होगा, एक्सप्रेशन के अंदर मेरा एक प्लस का ऑपरेटर होगा और एक मेरा सेमीकोलन होगा, और प्लस के ऑपरेटर के बाद मेरा एक टू होगा और यहाँ पे मेरे पास एक और थ्री होगा। ये मेरा एक ट्री बन जाएगा बेसिकली। तो मैंने क्या किया, इस इक्वल साइन को मैच किया यहाँ पे, ये ट्री मेरा यहाँ पे चला गया, फिर ये आइडेंटिफायर मेरा यहाँ पे आ गया, फिर ये कीवर्ड मेरा यहाँ पे आ गया, आ, ये वेरिएबल मेरा इंटरनली डिफाइंड कर दिया मैंने ऑन द स्पॉट, ये एक्सप्रेशन भी मैंने ऑन द स्पॉट डिफाइन किया। उसके बाद मेरा एक नंबर मैंने ट्री में यहाँ पे घुसा दिया, उसके बाद मेरा ऑपरेटर मैंने ट्री में यहाँ पे घुसा दिया, उसके बाद एक और नंबर मेरा यहाँ पे घुस गया और एक मेरा सेमीकोलन मैंने आखिरी में घुसा दिया। तो ये है मेरा सिंटैक्स एनालाइजर का काम, जो कि मेरा सिंटैक्स ट्री जनरेट करके देगा। तो ये थे मेरे टोकन्स और ये है मेरा सिंटैक्स ट्री। अब सिंटैक्स ट्री के बाद आती है हमारी सिमेंटिक एनालिसिस, सिमेंटिक एनालिसिस जिसके अंदर हम ए एस टी जनरेट करते हैं, टाइप चेकिंग करते हैं। तो बेसिकली सिमेंटिक एनालिसिस के अंदर टाइप चेकिंग ही आ जाएगी। तो मैंने वैसे अलग अलग लिख दिया इनको ताकि कोड करते हुए ये मेरे वेल डिफाइंड Stages रहें। तो उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट सिंटैक्स ट्री क्या होता है, एक एग्जांपल लेके देख लेते हैं। तो मान लिया मेरे पास क्या है, मेरे पास है कि मैं करूँगा, मान लिया प्लस, एग्जांपल ले लेते हैं। तो मान लिया मेरे को डिफाइन करना है three plus two into five plus में सिक्स, और मान लिया मेरे को ये लिखना है। तो इसका सिंटैक्स ट्री क्या बनेगा, इसका सिंटैक्स ट्री ऐसा कुछ बनेगा। आ, ये मेरा मल्टीप्लाई का साइन है, यहाँ पे मेरे ब्रैकेट्स आएंगी, यहाँ पे मेरी ब्रैकेट्स आएंगी। अब ब्रैकेट के अंदर मेरा एक प्लस का साइन है, प्लस के साइन के लेफ्ट में मेरा तीन है, फिर दो है, ऐसा कुछ होगा। फिर ब्रैकेट के मेरे क्या होगा, ब्रैकेट के लेफ्ट में मेरा होगा फाइव, फिर होगा मेरा प्लस, फिर होगा मेरा सिक्स, नहीं सिक्स भी नहीं, फिर होगा मेरा एक नोड, इस नोड के यहाँ पे होगा मेरा ओपनिंग ब्रैकेट, फिर होगा सिक्स, फिर होगा मेरा क्लोजिंग ब्रैकेट। सिमिलरली यहाँ पे मैंने गलती की है, यहाँ पे ऐसा कुछ आएगा, यहाँ पे आएगा मेरा प्लस, यहाँ पे आएगा मेरा थ्री, यहाँ पे आएगा टू। और सिमिलरली यहाँ पे भी मैंने गड़बड़ की है, यहाँ पे मेरा आएगा स्टार ऑपरेशन, ऐसा कुछ। तो सिंटैक्स ट्री मेरा कुछ ऐसा दिखेगा।
अब ये है मेरा सिंटैक्स ट्री, इसको मैं कन्वर्ट करूँगा अब ए एस टी में। ए एस टी क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट सिंटैक्स ट्री, जो कि इसके अंदर रिडंडेंट इन्फॉर्मेशन को हटा दे जितनी भी हो सके। हमारे पास रिडंडेंट इन्फॉर्मेशन कौन कौन सी है? हमारे पास ब्रैकेट्स की इन्फॉर्मेशन रिडंडेंट है, ये वाली इन्फॉर्मेशन रिडंडेंट है। रिडंडेंट होने का मतलब क्या है? तो इसके अंदर ट्री के अंदर बहुत सारे नोड्स हैं। मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ? मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, मल्टीप्लाई का ऑपरेशन, फिर प्लस का ऑपरेशन, फिर यहाँ पे तीन, फिर यहाँ पे दो, फिर यहाँ पे प्लस, फिर यहाँ पे पाँच, फिर यहाँ पे छः। कितना सुंदर ट्री बन गया अब यहाँ पे। और इसके अंदर फालतू की कोई जानकारी नहीं है, जैसे ब्रैकेट्स हो गए वगैरह वगैरह। अब हो सकता है मेरे पास हो थ्री प्लस में टू प्लस में सिक्स, इसका आउटपुट कैसे आएगा? इसका आउटपुट कुछ ऐसा आएगा, थ्री प्लस समथिंग, फिर टू प्लस समथिंग, फिर ये सिक्स, ऐसा कुछ ट्री जनरेट होगा। अब मैं इसकी एब्स्ट्रैक्ट सिंटैक्स ट्री बनाऊँ, ए एस टी बनाऊँ, तो ये ऐसा कुछ दिखेगा। ये मेरा प्लस का ऑपरेटर, ये मेरा तीन, ये मेरा दो और ये मेरा छः। कितना सिंपल कोड है। तो और फिर इस ट्री के बाद मैं करूँगा टाइप चेकिंग। ये मेरा हो गया एब्स्ट्रैक्ट सिंटैक्स ट्री, ठीक है। उसके बाद मैं करूँगा टाइप चेकिंग। टाइप चेकिंग के अंदर क्या होता है कि मान लिया मेरी Python लैंग्वेज के अंदर अगर ये चीज़ वेल डिफाइंड है, आ, कि Python छोड़ो, सी प्लस प्लस के अंदर ही देखते हैं, क्योंकि बहुत सारे रूल्स का डिफरेंस है और ज़्यादा हम स्किप नहीं कर रहे। तो सी प्लस प्लस के अंदर ये चीज़ हमारी इनवैलिड है। तो ए एस टी लेवल पे क्या होगा, ए एस टी लेवल पे ये ये दिखा देगा तीन है मेरा, ये ए बी सी है मेरा, ठीक है। उसके अंदर कुछ चेकिंग नहीं हुआ कि हाँ ये ऑपरेशन वेल डिफाइंड है या नहीं, लेकिन टाइप चेकिंग के अंदर हम चेक करेंगे कि ठीक है, अच्छा ये मेरे पास प्लस का ऑपरेशन है, लेफ्ट में मेरे पास एक नंबर है, राइट में मेरे पास स्ट्रिंग है। सी प्लस प्लस मेरी अलाउ नहीं करती, मतलब लैंग्वेज के जो रूल्स हैं ये अलाउ नहीं करते कि मैं एक नंबर को एक स्ट्रिंग से कैसे प्लस करूँ, तो यहाँ पे मेरी एरर आ जाएगी। तो टाइप चेकिंग वाली जो फेज होती है वो कंसिस्टेंसी चेक करती है कि हाँ सब कुछ लैंग्वेज के रूल्स के हिसाब से ही है या नहीं। ये हो गया हमारा टाइप चेकिंग। एक बार सब कुछ सही सेट हो गया कि हाँ मेरा कोड एकदम वैलिड है, मेरा कोई भी सिंटैक्स एरर नहीं है, कोई भी सिमेंटिक एरर नहीं है, सब कुछ सही है, मस्त एकदम। उसके बाद हम फाइनली जनरेट करेंगे assembly का कोड। और assembly के कोड के अंदर हम बेसिकली ट्रेवर्सल लगाएंगे। तो मान लिया मैं सिंपल सा वो करता हूँ कि मेरे को करना है टू प्लस में थ्री और इंटू में सिक्स। इसका ए एस टी मेरा कुछ ऐसा आएगा, मल्टीप्लाई यहाँ पे, ये यहाँ पे, सिक्स यहाँ पे, टू यहाँ पे और थ्री यहाँ पे। इसकी assembly क्या होगी? इसकी assembly कुछ ऐसी होगी कि load two into register R one, load three into register R two, add R one and R two, store in R one. उसके बाद मेरा होगा load six in R three, multiply R one और आर थ्री की जगह are to लिख दूँ मैं, and R two store in R one और मान लीजिए मेरा एक्स था और एक्स की मेमोरी लोकेशन रैम के अंदर एम है तो मैं करूँगा store R one to X memory location भूल जाओ अभी, ये बात की बात हो गई। ये इतना सा कोड मेरा, मेरी इतनी सारी assembly languages के अंदर कन्वर्ट होगा। अब इसके अंदर क्या हो रहा है? तो मान लिया मेरे पास रजिस्टर थे आर वन और are to are to का मेरे को पता नहीं क्या है, लेकिन आर वन के अंदर मेरा टू है। अब इसके अंदर are to के अंदर मैंने थ्री लोड कर लिया। अब आर वन और are to को ऐड करके ए एल यू के अंदर मैंने आर वन के अंदर रिजल्ट स्टोर कर लिया, तो मेरा हो गया पाँच और तीन। उसके बाद load six into R two, five, six. अब आर वन are to के मल्टीप्लाई करके आर वन के अंदर रिजल्ट, तो ये हो गया मेरा थर्टी, ये हो गया सिक्स, और आर वन की वैल्यू एक्स के अंदर स्टोर कर लिया। तो मेरा एक्स की वैल्यू ये कुछ भी थी, मेरे को पता नहीं है अभी क्या थी, लेकिन फाइनली मेरा कोड के बाद एक्स की वैल्यू सिक्सटी हो गई। और अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो ये मेरा सिक्स थर्टी ही होगा, हाँ थर्टी होगी वैल्यू। ये है मेरे compiler के डिस्टिंक्ट Stages जिसके अंदर हमारा कोड काम करेगा। तो अगली वीडियो के अंदर हम स्टार्ट करेंगे lexical analysis, जो कि हमारा टोकन जनरेशन का काम। इसके अंदर हमारे बहुत सारे कंसेप्ट्स होंगे, जिसके अंदर हम सबसे पहले डीएफए का यूज करेंगे और हमारी कुछ एम्बिग्यूइटी हटाने के लिए देखेंगे कि हाँ बहुत सारे चीज़ें होती हैं यहाँ पे। तो अगली वीडियो के अंदर हम इनको डिस्कवर करेंगे। Thank you.